आप किसी को मत बताइए, बाकी लोग आपको बताएंगे कि आप कुछ कर रहे हैं। जी हाँ, इतना रेडिएंट आपकी स्किन हो जाती है। क्या बच्चे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं? क्या कोई साइड इफेक्ट है? क्या हम तीनों ही मेथड्स अपने लिए ट्राई कर सकते हैं? क्या ये तरीका pigmentation और हाइपर pigmentation के लिए भी हेल्प करता है? क्या हम कोई भी विटामिन ई ऑयल अपने लिए कंज्यूम कर सकते हैं? क्या आप जानते हैं कि आपके शरीर में अगर पर्याप्त मात्रा में विटामिन ई कंटेंट रहता है तो ना तो आपके चेहरे पर एक्नेस होते हैं, ना पिंपल्स होते हैं, ना फाइन लाइंस, ना wrinkles. In short signs of ageing आपके चेहरे पर दस्तक देता ही नहीं है। जी हाँ, आज मैं आपके साथ कुछ बहुत ही मैजिकल टॉपिकल एप्लीकेशंस शेयर करने के लिए आई हूं जो कि आपके चेहरे पर विटामिन ई कंटेंट को रिप्लेनिश करेगा और आपकी स्किन को बहुत ही सॉफ्ट, सपल और रेडिएंट बनाएगा। रेडी एवरीबॉडी? पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा और फिर एग्जीक्यूट भी कीजिएगा। आइए जानते हैं what all needs to be done.
Before starting the video, do subscribe to my channel and hit the bell icon. अब मैं वीडियोस अपलोड करूंगी तो आपको पता तो होना चाहिए ना, सो प्लीज जल्दी से कर दीजिए।
Hello everybody, welcome to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे हैं। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ कि विटामिन ई कंटेंट आप अपने शरीर के लिए कैसे रिप्लेनिश कर सकते हैं, टॉपिकल एप्लीकेशन करके अपनी स्किन को कैसे रेडिएंट बना सकते हैं और साइंस ऑफ एजिंग को बाय बाय कह सकते हैं। मैंने आप सभी के साथ इस वीडियो को शेयर किया था जिसको आपने बहुत सारा प्यार दिया और वहां पर बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे बेनिफिट्स लिए हैं आउट ऑफ विटामिन ई। तो अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो इसको डेफिनेटली चेकआउट कीजिए और समझिए कि विटामिन ई आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात करते हैं कि इंटरनली हमारी बॉडी को हम विटामिन ई कैसे दे सकते हैं। बहुत सारे खाद्य पदार्थ ऐसे होते हैं जिनमें विटामिन ई बहुत ही नेचुरली और बहुत ईजिली बॉडी को अडॉप्ट करने के लिए अवेलेबल होता है। आप इन सभी खाद्य पदार्थों का सेवन कर सकते हैं और अपने शरीर में विटामिन ई कंटेंट को वापस से रिप्लेनिश कर सकते हैं। कई पदार्थ ऐसे होते हैं जिनमें विटामिन ई होता नहीं है, लेकिन ये आपकी बॉडी में विटामिन ई जो बन रहा होता है उसको सपोर्ट करता है। तो इसीलिए आप इन सभी खाद्य पदार्थों के बारे में पढ़िए, समझिए, आपके कल्चर के हिसाब से आपके आसपास क्या चीज़ें अवेलेबल हैं उसके हिसाब से विटामिन ई का सेवन अपने शरीर को डेफिनेटली दीजिए, क्योंकि मात्र सेवन से ही आप बहुत सारी चीज़ों को एड्रेस कर सकते हैं, बहुत सारी स्किन की परेशानियों को एड्रेस कर सकते हैं और उन्हें फिक्स कर सकते हैं। जब आप अच्छा विटामिन ई कंटेंट अपने शरीर में लेने लग जाएं, अच्छे सप्लीमेंट्स लेने लग जाएं, मार्केट में बहुत सारे सप्लीमेंट्स अवेलेबल हैं जो कि विटामिन ई के तौर पर आपको अवेलेबल किए जाते हैं, लेकिन आपको ये चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखना चाहिए कि vitamin E fat soluble supplement है, यानी कि अगर आप इसका ज़्यादा सेवन कर लेंगे तो ये शरीर से खुद बाहर नहीं आ सकता। देखिए, कुछ सप्लीमेंट्स होते हैं जो वाटर सॉल्युबल होते हैं, जो कि अगर हम ज़्यादा खा भी लें तो यूरिन के माध्यम से बाहर आ जाते हैं, नो वरीज। लेकिन ये फैट सॉल्युबल होता है, ये जाके शरीर में जो फैट्स होते हैं उनमें घुलता है, इसीलिए इसको बाहर निकाल पाना बहुत मुश्किल होता है। इसीलिए एक्सेस में नहीं, मॉडरेटली आप इसका कंजम्पशन करेंगे।
विटामिन ई की कैप्सूल्स आती हैं, आप उनका सेवन कर सकते हैं। आप चाहें तो एक हफ्ते लगातार करके फिर ब्रेक ले सकते हैं या फिर ऑल्टरनेट डेज कर सकते हैं फॉर टू वीक्स। इतना कोर्स करने के बाद आप फिर से ब्रेक लेंगे और फिर दोबारा ट्राई करेंगे। इस प्रकार से विटामिन ई का जो लेवल है वो आपके शरीर में बना रहता है, सप्लीमेंट्स के माध्यम से भी और अच्छे खाने के माध्यम से भी। तो चलिए, अब हमारे शरीर में तो अच्छे से विटामिन ई कंटेंट आ चुका है, देयर इज नो डेफिशिएंसी। अब बात करते हैं टॉपिकल एप्लीकेशंस के बारे में, जो कि विटामिन ई कंटेंट जो आपके शरीर के अंदर से स्किन को मिल रहा है, जब आप बाहर से देंगे तो आपकी स्किन उसे जल्दी समझ जाएगी। सबसे पहला तरीका है विटामिन ई ऑयल, जो कि आपको कैप्सूल में इजीली अवेलेबल मिल जाता है। इसमें आप इन्फ्यूज करेंगे आमंड ऑयल। देखिए, आमंड ऑयल अपने आप में विटामिन ई ऑयल ही होता है। जी हाँ, बहुत सारा उसमें विटामिन ई होता है, लेकिन जब हम इसमें कॉन्सेंट्रेटेड विटामिन ई ऑयल मिलाते हैं तो आप एक अलग से बूस्ट उस ऑयल को दे रहे हैं कि आपकी स्किन को और भी ज़्यादा रेडिएंट बनाए। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो भी आप इसका एप्लीकेशन कर सकते हैं, लेकिन प्लीज़ मेक श्योर कि आप बहुत ज़्यादा नहीं लगा रहे हैं। हालांकि ये नॉन कॉमेडोजेनिक है, आपकी स्किन को कोई परेशानी नहीं करेगा, लेकिन फिर भी आप सिर्फ दो बड़े-बड़े ड्रॉप्स अपनी चीक्स पे लगाइए और बस इसको ही पूरे गालों पर, माथे पर, चिन पर, nose area and around the lips लगाइए। बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत सिंपल सा है, लेकिन बहुत मॉडरेटली आपको लगाना है। अगर आप इसका एप्लीकेशन प्रतिदिन, जी हाँ, एप्लीकेशन रोज कर सकते हैं, कंजम्पशन की बात थी जो रोज नहीं होनी थी, हर दिन अगर आप इसको करते हैं फॉर टू वीक्स, आपको दिखेगा आपकी स्किन बहुत रेडिएंट हो रही है और काफ़ी अच्छा आपको ग्लो दिख रहा है। द ओनली थिंग, इसको वॉश ऑफ जब आप नेक्स्ट डे, लाइक आप ओवरनाइट इसको रख सकते हैं, नेक्स्ट डे जब आप इसको वॉश करेंगे तो आपको एक बहुत ही अच्छा फेस वॉश इस्तेमाल करना है जो हर ऑयल पार्टिकल को लेकर बाहर आ सके। आप इसको अपने चेहरे पर नहीं रहने दे सकते क्योंकि आपको एक्ने पिंपल ब्रेकआउट हो सकता है अगर ऑयल के लिए आपकी स्किन कंफर्टेबल नहीं है तो। तो इसको आप ट्राई कीजिए। इसमें पैच टेस्ट की आई डोंट थिंक आपको आवश्यकता पड़ेगी, लेकिन फिर भी अगर आप थोड़ा सा डाइसी हैं कि पता नहीं काम होगा या नहीं होगा, तो पैच टेस्ट लीजिए and then try it out बहुत आराम से और इत्मीनान से। Number two, with vitamin C. देखिए, vitamin E plus vitamin C जो काम करते हैं ना साथ में, वो कोई चीज नहीं कर सकती। Vitamin C plus vitamin E penetrates आपकी स्किन के कई लेयर्स तक नीचे जाता है और गजब के रिजल्ट्स देता है। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप ले सकते हैं vitamin C in the form of lemon juice. जी हाँ, अगर आप नहीं हैं कंफर्टेबल लेमन जूस के लिए तो आप टमेटो जूस ले सकते हैं। इसमें आप विटामिन ई की एक कैप्सूल ले सकते हैं, अच्छे से मिक्स कर सकते हैं और इसको एज अ केमिकल पील अपने पूरे चेहरे पर लगाकर अप्रॉक्सीमेटली फाइव टू सेवन मिनट्स के लिए रहने दे सकते हैं एंड देन उसके बाद प्लेन वाटर से वॉश ऑफ कर सकते हैं।
ये एप्लीकेशन आप रात के समय करें तो बहुत ही बढ़िया होगा, लेकिन अगर आपके पास समय है, आप मॉर्निंग आवर्स में करना चाहते हैं, नथिंग लाइक इट, आप तभी भी कर सकते हैं। तो अच्छे से इसको अपने चेहरे पर लगा रहने देने के बाद जब आप फेस वॉश कर देंगे, प्लीज़ मेक श्योर कि आप अपनी स्किन को मॉइस्चराइज कर रहे हैं। It's very important vitamin C के बाद अपने चेहरे को मॉइस्चराइज करना। जब आप इस एप्लीकेशन को करते रहेंगे, लाइक फॉर देखिए लेमन जूस को हर दिन इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, दैट्स फॉर श्योर। तो इसीलिए आप हफ्ते में दो से तीन बार अगर इसका एप्लीकेशन करते हैं और उसके बाद मॉइस्चराइज भी करते हैं तो विद इन अ वीक, यानी कि तीन एप्लीकेशन के बाद ही आपको दिख जाएगा कि आपके चेहरे पर एक अलग सा ग्लो, एक अलग सा रेडियंस आ चुका है, जो कि आपको अदरवाइज बहुत सारे एप्लीकेशंस के बाद भी नहीं मिल रहा था। तो प्लीज़ आप इसको ट्राई कर सकते हैं। जिन लोगों की सेंसिटिव स्किन है वो ये वाला मेथड नहीं करेंगे। Number three and the last one for this video would be a face pack, जो कि आप रेडी करेंगे। नंबर वन, पपाया। आपको एक पका हुआ पपीता लेना है, इसको अच्छे से मैश कर लीजिए। इसमें आपको लेना है second ingredient which is vitamin E का कैप्सूल। एक कैप्सूल इज जस्ट सफिशिएंट। और थर्ड आपको लेना है इसमें बहुत ही थोड़ा सा हनी, जी हाँ शहद। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और आपका एक अमेजिंग सा विटामिन ई का मास्क बनकर रेडी हो चुका है। जब आप इसको अपने चेहरे पर अच्छे से लगाएंगे तो जो रेडियंस आपको दिखेगी post washing, you are going to be बहुत अमेज्ड, मतलब बहुत ज़्यादा अमेज्ड। आपको लगेगा कि अरे ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है, but it is very much possible. आप इस मास्क को हर दिन लगा सकते हैं। जी हाँ, इट्स दैट पोटेंट। आप अगर हर दिन लगाएंगे ना तो एक हफ्ते में आपको दिखेगा कि आपकी स्किन इतनी रेडिएंट हो चुकी है। आप किसी को मत बताइए, बाकी लोग आपको बताएंगे कि आप कुछ कर रहे हैं। जी हाँ, इतना रेडिएंट आपकी स्किन हो जाती है। आप इसको फाइव टू फिफ्टीन मिनट्स कितनी भी देर के लिए अपने चेहरे पर रख सकते हैं। उसके बाद अच्छे से वॉश ऑफ करके, क्योंकि यहाँ हनी यूज हुआ है तो आई डोंट थिंक आपको मॉइस्चराइजर की आवश्यकता पड़ेगी, लेकिन अगर पड़ती है तो please do moisturise your skin. जब आप ये एप्लीकेशंस अपने लिए कर रहे हैं, कोशिश कीजिए कि केमिकल ट्रीटमेंट्स आप अपने चेहरे पर ना करें और नेचुरल चीज़ों का ही एप्लीकेशन करते रहिए। जैसे कि आप D I Y face wash का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप डी आई वाई मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आप अपनी स्किन को आप रहने देते हैं कि अपने आप ही हील करेगी, तो यकीन मानिए आप हैरान हो जाते हैं, क्योंकि आपकी स्किन अपना खुद का ख्याल बहुत खूबी से रख सकती है।
Sharing few questions around the remedy, क्या बच्चे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं, पर लेमन जूस बच्चों से दूर रखिएगा कि अभी उनकी स्किन बन रही होती है, so you do not want anything harsh, तो वो वाली रेमेडी नहीं, पर बाकी चीज़ें आप ट्राई कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो वरीज। क्या कोई साइड इफेक्ट है? जैसा मैंने आपको बताया है, जितनी अवधि के लिए बताया है, अगर आप उतना ही करते हैं तो आपको कोई साइड इफेक्ट देखने नहीं मिलेंगे। लेकिन अगर आप कुछ ऊपर नीचे करते हैं तो I really can not से। क्या हम तीनों ही मेथड्स अपने लिए ट्राई कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं। आप चाहें तो वीक में दो डिफरेंट वेज यूज कर सकते हैं विटामिन ई के। अल्टीमेटली विटामिन ई का एप्लीकेशन आपकी स्किन के लिए करना है, तो आप जिस तरीके के लिए कंफर्टेबल है वो कर सकते हैं। एक ही लंबे समय के लिए कर सकते हैं या फिर आप स्विच कर करके तीनों ही यूज कर सकते हैं, नो वरीज। क्या ये तरीका pigmentation और हाइपर pigmentation के लिए भी हेल्प करता है? देखिए ये इमीडिएट रिजल्ट्स तो नहीं देगा, लेकिन येस अगर आप इसको यूज करते रहेंगे तो लॉन्गर ड्यूरेशन में आपको, अ, डिस्कलरेशन, अनइवन टोन और pigmentation में भी ये हेल्प कर सकता है, नो डाउट इन दिस। क्या हम कोई भी विटामिन ई ऑयल अपने लिए कंज्यूम कर सकते हैं? देखिए edible grade vitamin E oil अलग होते हैं और जो हम अपने चेहरे पर अप्लाई करते हैं वो अलग से अवेलेबल होते हैं, लेकिन जो एडिबल ग्रेड वाला होता है वो आप एप्लीकेशन के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसीलिए हमेशा एडिबल ग्रेड वाला विटामिन ई ही लेकर आइए और वो खाइए भी और लगाइए भी, नो वरीज। तो हमेशा की तरह आशा करती हूँ कि मेरे परिवार ने मेरी इस प्रस्तुति को भी जम के एंजॉय किया होगा, समझा होगा और मोटिवेट हुए होंगे कि वो भी इसको अपने लिए ट्राई करें। जब आप इसको ट्राई करें और आपको रिजल्ट्स मिले तो वापस आके नीचे कमेंट सेक्शन में अवश्य लिखिएगा, अपना कॉन्फिडेंस मेरे पूरे परिवार के साथ बांटिएगा ताकि वो भी इसको अपने लिए ट्राई कर सकें। परिवार के वो सभी लोग जो पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, आप समझ चुके हैं कि यहाँ पर क्या-क्या मैजिक होते हैं, इसलिए SUBSCRIBE किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। और जो लोग पहले से ही जुड़े हैं प्लीज़ LIKE करना मत भूलिएगा, it's very important. Like the video और फ्रेंड सर्कल में जिसको भी इसकी आवश्यकता है उनके साथ शेयर कीजिएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए take really good care of yourself और Preityprerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। I love you all, take really good care. धूप आ गई।
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
La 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 googly boogly googly boogly boog.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Epic epic papaya वाला तो गजब।
As you fade away, As you fade away.